यहां पर कुछ लोगों ने खर्म का चादर ओड़ कर इस देश की इंशानियत का कख्यान करने की कोशिश दिया है। यहां पर खर्म का चादर ओड़ कर कुछ पापियों ने पूरे समाज को जात्पाद 24 गूस्वीत का जो भाव परदा किया गया है। यहां के थगो ने किया है। अपने पूछ बनाये रखने के लिए आपने पूछ बनाये रखने के लिए और सेयर सब को नीच बनाये रखने के लिए बड़ का बटवारा कर दिया। मैं अपने उन सामाजिक परिवर्तन के महनायकों को भी नमन और बंदन करता हूँ जिनोंने एक लंबा संघर्ष बुद्ध के सक्टों का भारत बुलाने के लिए किया था सामाजिक परिवर्तन के महनायक जोदिवराव फुले जी इस देश की प्रथम सिख्षी का पहिला शावित्री भाई फुले जी आजशन के जनक छत्रपती सहुद्री महराज्जी भारती समिधान निर्माता प्रपुद्ध जवर्वसा ड्यक्वरम्वेट के सामाजिक परिवर्त के अगदूद्ध प्लेयार रामस्वामिन आइकर नायराना गुरू संत गारगे संत घाची राम और इशी कड़ी पूत्र भारत में तभी बढ़ादा मानी राम शुरूप बरबार एर्यार अलएई सिंग्यादो महाराज शिंग भारती अब विहार के अलेनित कहे जाने वाले सही जग्द्यों स्वाजी कि इस सामाजिक परिवर्तम के यांदुमन लूपी फिराशत को धांद्यों मांजर कांशी राम जी ने और इन्हीं भारतुषों के विचार धारा को मैं आपके धांगहरों जंजन तक पहुंचाने का प्रियास्ट करहा हूँ कि आजवी रूच्ट आप सुभी लोग भूम धकोशले पांखंड शलामे शे बचने का काम करें क्योंकि यहां पर कुछ लोगों ने थर्वकार चादर वोड़कर इस देश की इंसानियत का क्यान करने की कोशिश किया है कुछ लोगों ने इंसान को बाड़ों में बाटा है कुछ लोगों ने जात्यों में बाटा है जात्पाद चुआ चूँँ उच नीच में बाटने का पाप किया है एक भाव उलक समय की सचना करके लोगों को उच होने का प्रमार पर तो दूसरी और नीच होने का प्रमार पर देने का पाप किया है यही कहड़ है कि दुनिया का सबसे बड़ा आबादी वाला दूसरा देश भारत हज्जारों साल तक गुलामी की जंजिरों में जगना गया है आप जानते हैं यह वो भारत है जो सूने की चिरिया कहलाता था यह वो भारत है जब सम्राइट शोक के जमाने में लोगों के घर में ताले नहीं लगते थे चोरी नहीं होती थी देकाईटी नहीं पड़ती थी बेहन बेटियों का सम्मान होता था किसी के साथ किसी प्रकार का भेज़भाव नहीं होता था तमाम कल्यार कारी जोजनाएं ना क्योवल इंशानों के लिए बलकिन जानरों और पक्षियों के लिए भी संचारिक किये जाते थे लेकिन उसी शोनी की चिडिया अले भारत को यहां पर घर्म का चागर ओड़कर कुछ पापियों ने पूरे समाज को जाता च्वाचू दूसरी पर बातने का पात्यार इससे आपको साथां लहने किया सकता हम सभी इंशान हैं हम सभी पहले इंशान हैं मानों हैं इसलिए बुद्ध के विचारों पर चलने वाले लोग नारा बलाते हैं कि मानों मानों एक शमाँ आज इंशान इंशान है हम इंशान को जाक्यों में नहीं बातकते बट्वारा को जानरों में होता है क्योंकि उनके भिन भिन आकार होते हैं भिन भिन बनावट होती है हाथी ऊट गोड़े गाय भैश गदहे शुवर बखरी सब की अलगा बनावट और सब की बनावट को देखकर आपका छोटा सा बच्चा भी जान दाता है ये भैश है ये उट है ये हाथी है क्योंकि उनकी सुर्चना अलग है लेकिन यहां जितने भी लोग बैठे हैं अगर आप गूर के हैं तो ये नहीं कह सकते कि ये भ्रावर है ये छत्री है ये बैश है ये शूद्र है ये हिंगू है ये मुसल्मान है आप नहीं कह सकते हो शेहरा देख करके आप अंतर नहीं बता सकते हो इसका मतलब है इन्सानों में जातिया जात्पाच्वाच्वाच्वूच्वी का जो भाव पैदा किया गया है ये हैं यहां के ठगों ने किया है अपने कूच बनाए रखने के लिए और सेज़ सब को नीच बनाए रखने के लिए बन का बतवारा कर दिया जातियों का बतवारा कर दिया इंसानों को बाट दिया और यही कार्ण है आद हमारा समाज टुपड़ों में बत गया